तो आपका स्वागत है हमारे इस कुकिंग के नए वीडियो में। और आज हम बनाएँगे आलू tamatar ki sabji बिल्कुल hotel की तरह और भंडारे में जैसे बनाई जाती है बिल्कुल वैसे ही। उसके लिए हमें क्या करना है, हमने यहाँ पर एक मिक्सर का जार लिया है, उसमें एक प्याज लिया है, वो भी कटा हुआ, लहसुन लिए हैं और मिर्ची लिए हैं। इनको हमको पीस के इसकी ग्रेवी बनानी है। हम इसकी मिक्सर में ग्रेवी पीस के बिल्कुल पेस्ट, फाइन पेस्ट बनाना है इसका। और यहाँ पर मैंने दो कटे हुए tamatar लिए हैं, जिसमें से आधा कटा tamatar मेरे को इसमें फाइन पेस्ट बना के तैयार करना है। इसको हमने पीस के तैयार कर लिया है। और यहाँ पर मैंने आधे tamatar कटे हुए बढ़िया फाइन पीस के रखे हैं, इनको हम बाद में ऐड करेंगे। और जो पिसे हुए tamatar हैं उसकी हम अच्छे से ग्रेवी तैयार करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कढ़ाई रखी है, वो भी गर्म हो रही है। उसको अच्छे से गर्म करके उसमें हमको कम से कम पचास एम एल तेल डालना है और तेल को अच्छा गर्म करना है। गरम तेल में ही सब्ज़ी को पकाएं, कभी थोड़ा बहुत ठंडा तेल रह जाता है तो उससे स्वाद ठीक से नहीं आ पाता सब्ज़ी में। यहाँ पर मैंने तड़का तैयार कर लिया है। इसमें मैंने दो मिर्च लिए लाल वाले, कड़ी पत्ता लिए आठ से दस, राई जीरे का तड़का तैयार किया है। इसको थोड़ी देर ऐसे ही चलाते रहें, थोड़ी देर थोड़ी थोड़ी देर में इसको चलाते रहना है। अच्छे से तड़का भी अच्छे से तड़कना चाहिए। यहाँ पर सूखे मसाले भी ऐड लिए हैं मैंने, जैसे हल्दी है एक चम्मच, आधी चम्मच मिर्ची पाउडर है, धनिया पाउडर है, और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मैंने उसको गीला करके रखा है। थोड़ा जब तक थोड़ी देर वो भी अच्छे से गीला करके थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है और हमारे सब्ज़ी में जलता नहीं है। यहाँ पर देखिए ग्रेवी मैंने जो बनाई है लहसुन प्याज मिर्ची की, वो थोड़ी थोड़ी पक चुकी है। उसको हमें थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहना है ताकि वो आइट साइड से जले नहीं। तो हमको मसाला को ऐसे ही थोड़ी थोड़ी देर में भुनना है, अच्छे से भून जाए इस चीज़ का हमको अच्छे से ख्याल भी रखना है कि ये पक जाए मसाला अच्छी तरीके से। और इसको हमको थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहना है। अब जो सूखे मसाले जो पाउडर लिए थे उनको मैंने जो गीला करके रखा था, अब उसको कढ़ाई में डालेंगे ताकि ये भी पक जाए। थोड़ी थोड़ी देर में इसको हमको चलाते भी रहना है ताकि मसाला जले नहीं। अब मैं इसमें tamatar पिसे हुए tamatar की जो प्यूरी है वो इसमें ऐड की है।
इसको थोड़ी थोड़ी देर में से चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं। आइट साइड से थोड़ी थोड़ी चिपकने लगती है तो उसको हमको लगातार ऐसे चलाते रहना है। थोड़ी थोड़ी देर में दस से पंद्रह पंद्रह सेकेंड में इसको हमको ऐसे ही चलाते रहना है ताकि ये पके और जले नहीं। क्योंकि हम इसको चलाना बंद कर देते हैं तो ये चिपकना चालू हो जाती है और थोड़ा सा जलने का डर रहता है। अब ये कटे हुए टमाटर के पीसेस है जो मैंने फ़ाइन फ़ाइन अच्छे काट के रखे हैं, इनको भी ऐड करना है। और ये अच्छे घुल जाए थोड़े सब्ज़ी में जब तक हम इनको चलाते रहेंगे। तो देखिए मेरी ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है, पक के चाहिए। इसको लगातार खुरते रहना है, अच्छे से पक जाए, इसे चलाते रहना है। आप अपने घर में इस सब्ज़ी को बना के ज़रूर देखना, बहुत ही अच्छी बनेगी। जैसे मैंने इस वीडियो में बताया है। यहाँ पर मैंने दो तीन उबले हुए आलू लिए हैं, इनको मैंने मैश करके छोटे बड़े टुकड़ों में काट के और उबाल के रखा था। तो अब इसमें ऐड कर दिए मैंने और इसको थोड़े देर तक ऐसे ही लगातार चलाते रहना है हमको, ताकि ये इसमें टमाटर का टेस्ट, इस मसालों का टेस्ट अच्छे से फ्लेवर जो भी है हमारा अच्छे से ऐड कर हो जाए। और अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है और इसको लगा फिर इसको थोड़ी थोड़ी देर में हमको चलाना भी है। तो देखिए यहाँ पर मेरी ग्रेवी तैयार हो चुकी है और सब्ज़ी भी लगभग तैयार ही हो चुकी है। इसमें हम एक उबाल, एक से दो बार उबाल लगाएँगे। उबलने के बाद ये सब्ज़ी हमारी लगभग तैयार हो चुकी है। आप इस तरह अपने घर में सब्ज़ी बनाकर आलू टमाटर की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत अच्छी बनी है। ये इस तरह की सब्ज़ी भंडारे में बनाई जाती है। hotel जैसी सब्ज़ी का स्वाद है इस सब्ज़ी में, आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। और हमारे चैनल पे हमारे इस वीडियो को like कीजिए, कमेंट कीजिए। अब मैं इसको आपको एक प्लेट में डाल के ये सब्ज़ी दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी बनी है। स्वाद भी इसका बहुत बेहतरीन बना है। तो आप इसको देखना खा के अपने घर पे और बनाना भी ज़रूर ट्राई करना। देखो कितनी अच्छी लग रही है। आप देख सकते हैं हमारे वीडियो में सब्ज़ी का टेक्सचर कितना अच्छा लग रहा है।